नमस्कार, मैं tarun verma दिल्ली में क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि motivational enhancement therapy MET क्या होती है और यह थेरेपी किस तरह से अल्कोहल या ड्रग एडिक्शन के इलाज में इस्तेमाल में लाई जाती है, उसका किस तरह से उपयोग किया जाता है और वह क्या होती है। Motivational enhancement therapy एक काउंसलिंग की अप्रोच है जिसमें लोगों को जिन्हें ड्रग यूज़, ड्रग अब्यूज़ या alcohol abuse की बीमारी होती है, मतलब ड्रग या अल्कोहल लेने की लत पड़ चुकी होती है, उन लोगों को ट्रीटमेंट में इंगेज होने में और अपने ड्रग या अल्कोहल को रोकने में जो परेशानी होती है, जिस तरीके की उनको अंदर एक मन में एक द्वंद्व होता है, अंदर जो एक उलझन होती है कि मैं छोड़ूं या ना छोड़ूं, करूं या ना करूं, अभी छोड़ूं, बाद में छोड़ूं, खुद छोड़ूं, इलाज से छोड़ूं, इस तरीके का जो द्वंद्व होता है, इस तरीके की जो कंफ्यूजन होती है, उस कंफ्यूजन को रिजॉल्व करने में हेल्प करती है। तो जैसे कि नाम है मोटिवेशनल एनहेंसमेंट, मतलब motivation बढ़ाने का काम करना। Motivation को कैसे बढ़ाया जा सकता है ड्रग या अल्कोहल के लत को दूर करने में। तो आमतौर पर क्या होता है कि जो ड्रग एडिक्ट या अल्कोहल एडिक्ट होता है वह अपने ट्रीटमेंट के लिए अक्सर कॉम्प्लायंस मतलब रेगुलरिटी नहीं दिखा पाता। मतलब या तो वो छोड़ना ही नहीं चाहता या वो छोड़ना तो चाहता है पर वो छोड़ नहीं पाता है। तो होता क्या है कि वह व्यक्ति जानता है कि उसे परेशानी है, वह व्यक्ति जानता है कि उसको इलाज की बहुत ज़रूरत है, वह जानता है कि उसको अपनी ये लत छोड़नी है, पर बावजूद इसके जब वह इलाज लेना शुरू करता है या जब इलाज ले रहा होता है तो अक्सर वो बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड नहीं रह पाता, अक्सर वह बहुत ज़्यादा अपने को स्ट्रांग नहीं रख पाता या ये कहें कि will power अपनी स्ट्रांग नहीं रख पाता, अपने को ट्रीटमेंट में रेगुलर नहीं रख पाता। तो ऐसे में वह क्या करता है कि कुछ दिन इलाज लेगा, फिर छोड़ देगा, फिर ड्रग ले लेगा, फिर छोड़ देगा, कुछ दिन शराब पिएगा, फिर छोड़ देगा, तो ऐसा ही चलता रहता है। तो होता क्या है कि बावजूद इसके जानते हुए भी कि उसको ट्रीटमेंट चाहिए और वो ट्रीटमेंट ले भी रहा है, पर फिर भी वो ट्रीटमेंट ले नहीं पाता, या तो लत की वजह से या motivation वैसे ही कम हो जाती है, या ये कहें कि लत जो है ड्रग या एडिक्शन की वो इतना आकर्षित करती है कि पूरी तरह से इच्छा शक्ति बन नहीं पाती ट्रीटमेंट के प्रति। तो ये जो एक द्वंद्व, ये जो एक कंफ्यूजन, ये जो एक डिसोनेंस या जिसे टेक्निकल टर्म देते हैं एम्बिवेलेंस। एम्बिवेलेंस मतलब किसी चीज से प्यार होना और किसी चीज से उसी समय नफरत भी होना। इस एम्बिवेलेंस को रिजॉल्व करने में, सॉल्व करने में, इसका इलाज करने में या ये कहें कि इसे दूर करने में हेल्प करती है motivational enhancement therapy.
तो motivational enhancement therapy का पूरा टारगेट जो है वो इसी बात पर होता है कि इलाज लेने से पेशेंट को क्या रोकता है, क्यों वो अपनी motivation बना नहीं पाता और कैसे वो मोटिवेट करे खुद को इलाज लेते रहने के लिए, इलाज लेने के लिए, या तो शुरू करने के लिए इलाज या इलाज अगर वो ले रहा है तो उसे बनाए रखने के लिए। तो बेसिक फोकस जो है वो पूरा motivation बनाने या उसे बनाए रखने पर होता है। इस तरह से motivational enhancement therapy टारगेट करती है और वो हेल्प करती है एक ड्रग या एक अल्कोहल एडिक्ट को। तो सबसे बड़ा जो कारण है इलाज छोड़ देने का या इच्छा शक्ति कम हो जाने का या इलाज को पूरा ना करने का या लत को कंटिन्यू करने का, उसी चीज को टारगेट किया जाता है motivational enhancement therapy में। तो कह सकते हैं कि यह इलाज जो है ये सबसे ज़रूरी, सबसे अहम और इम्पोर्टेंट इलाज है अल्कोहल या ड्रग एडिक्शन के ट्रीटमेंट में। मतलब इसके बिना पूरी तरह से ट्रीटमेंट हो भी नहीं पाता और पूरे विश्व में, पूरी दुनिया भर में इसको दवाओं के इलाज के साथ इस्तेमाल में लाया जाता है, उसको सप्लीमेंट किया जाता है, जोड़ा जाता है। इसके बिना इलाज ना हो पाता है और शुरुआत भी इसी से होती है। अलग-अलग टाइम पर इस इलाज को देना पड़ता है, दवाएं लेते हुए भी और काउंसलिंग या साइकोथेरेपी लेने के दौरान भी। तो हो सकता है कि आपके जो डॉक्टर हैं, काउंसलर हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं, वे या तो इस तरीके की ट्रीटमेंट और थेरेपी आपको पहले दे रहे हों, उन्होंने आपको कई तरह से मोटिवेट करने की कोशिश की हो और वह कर भी रहे हों। तो ये जो ट्रीटमेंट है ये बहुत आम तौर पे उपयोग में लाया जाता है। इस अप्रोच में क्या किया जाता है, बहुत ही जल्दी और अंदर से जो motivation है, हमारे अंदर से जो motivation आती है चेंज होने के लिए, अपने अंदर बदलाव लाने के लिए, उसको जगाया जाता है। बजाय इसके कि एक पेशेंट को डायरेक्शंस दी जाएं कि आप ये करना, आप वो मत करना, आप ऐसे कर लेना, आप ऐसे मत करना, इस तरीके की जो इंस्ट्रक्शंस होती हैं, इस तरीके के जो दिशा निर्देश होते हैं, उसकी बजाय एक डायरेक्शन देने की बजाय, एक डायरेक्शनल अप्रोच की बजाय आपको अपनी खुद की दिशा ढूंढने के लिए, उसकी तरफ आगे बढ़ने के लिए अंदर से मोटिवेट किया जाता है। बाहर से सहानुभूति या सहारा देना एक बात है, अंदर से आप बदलने की आप में इच्छा उत्पन्न हो, अंदर से आप में will power या motivation डेवलप हो, उसके ऊपर टारगेट किया जाता है इस थेरेपी को। तो ये तो सबसे अहम चीज़ है इलाज के लिए, किसी भी इलाज के लिए ये तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, तो इसी को टारगेट किया जाता है motivational enhancement therapy में। इस थेरेपी में शुरू में तो क्या होता है कि पहले सेशन में तो पूरी डिटेल्स ली जाती हैं, पूरा आपके अल्कोहल और ड्रग का जो यूज़ है उसके बारे में पूरी जानकारी ली जाती है, कुछ असेसमेंट्स किए जाते हैं, टेस्ट भी किए जाते हैं कुछ साइकोलॉजिकल वाले, और इसके बाद दो से चार सेशंस होते हैं जिसमें आप थेरेपिस्ट के साथ वर्क करते हो। मतलब इसमें इंडिविजुअल सेशंस होते हैं, ग्रुप के नहीं होते। आप ग्रुप में या किसी फैमिली के साथ नहीं करते। किसी किसी टाइम पर कभी कभी फैमिली से डिटेल्स लेने में हेल्पफुल हो सकता है, कभी कभी वो ले सकते हैं डिटेल्स, पर अक्सर जो motivation दिया जाता है वो अकेले में आपको बात करके दिया जाता है। तो पहले ट्रीटमेंट सेशन में क्या होता है, थेरेपिस्ट जो होता है वो जो उसने टेस्ट लिए हैं उसके बारे में फीडबैक देता है, बताता है कि जो टेस्ट है उसमें क्या निकल के आया, आपके क्या फाइंडिंग्स हैं, आप किस तरह के व्यक्ति हैं और वगैरह वगैरह, जो भी टेस्ट किए हैं उसके बारे में चर्चा की जाती है। फिर इसके बाद जो भी सब्सटेंस अब्यूज़ है जो कि आप कर रहे हैं, सब्सटेंस अब्यूज़ मतलब जो अल्कोहल या ड्रग का जो अब्यूज़ होता है, मतलब उसका ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल होता है, उसके बारे में डिस्कशन को स्टिमुलेट किया जाता है। अक्सर जो पेशेंट होता है वो बहुत गिल्टी महसूस करता है, अपने बारे में जानकारी बताना नहीं चाहता या उसको शर्म महसूस होती है, तो इसके अंदर एंकरेज किया जाता है उस डिटेल को देने के लिए जो कि उसके लत से जुड़ी है। साथ ही साथ इसमें कुछ सेल्फ मोटिवेशनल स्टेटमेंट्स पर फोकस किया जाता है, मतलब खुद को मोटिवेट करने के लिए कुछ ऐसी स्टेटमेंट्स पूछी जाती हैं, कही जाती हैं, या उन पर फोकस किया जाता है कि वो कैसे यूज करते हो उन स्टेटमेंट्स को, किस तरह से खुद को मोटिवेट करने का काम करते हो। इन सेल्फ मोटिवेशनल स्टेटमेंट्स को हम पॉजिटिव एफर्मेशंस या पॉजिटिव थॉट्स इस तरह से भी हम बोल सकते हैं। तो ये आपकी एलिसिट भी की जाती हैं, मतलब आप क्या यूज करते हो ये भी पूछा जाता है कि वो इफेक्टिव हैं या नहीं। मतलब आप motivation तो खुद को दे ही रहे हो पूरे ट्रीटमेंट के दौरान, इतने समय से जो आप अल्कोहल या ड्रग से दूर हटना चाहते हो, आप तो खुद को मोटिवेट कर रहे हो, तो उसको मोटिवेट करने में आप कौन सी स्टेटमेंट्स, मतलब कौन सी थॉट्स लाते हो खुद को मोटिवेट करने में, कहीं ना कहीं उनको जानना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि या तो आप सही तरीके से इस्तेमाल में नहीं ला रहे या फिर आप गलत स्टेटमेंट शायद हो सकता है यूज़ कर रहे हो, तो उसको करेक्ट करने में थेरेपिस्ट को हेल्प मिल पाए, इसलिए वो ये सब चीज़ें जानता है। फिर इसके अंदर मोटिवेशनल इंटरव्यूइंग की जाती है। मोटिवेशनल इंटरव्यूइंग एक अलग तरीका होता है जिससे कि अल्कोहल या ड्रग एडिक्ट जो होते हैं उनको इंटरव्यू किया जाता है, मतलब उनसे जानकारी ली जाती है। इस बारे में मैं किसी और वीडियो में आपसे बात करूंगा। तो उन प्रिंसिपल्स को यूज किया जाता है जिससे कि motivation को बनाया जाए, motivation को बढ़ाया जाए और motivation को एक्सप्लोर किया जाए। ये खास बात होती है, motivation बनाना और motivation को एक्सप्लोर करना दो अलग बातें हैं। तो motivation के ऊपर फोकस होता है कि कैसे अपने को ज्यादा उत्साहित किया जा सके, ज्यादा अपने को स्ट्रॉन्ग किया जा सके, और साथ ही साथ जो बदलाव चाहिए या जो बदलाव करना है उसके प्रति क्या पेशेंट का या आपका जो पर्सपेक्टिव है, नजरिया है, उसके प्रति आपका क्या प्लान है, आप किस तरह से बदलाव के लिए, अपने को चेंज करने के लिए, अपनी इस आदत को, लत को दूर करने के लिए कैसे बढ़ना चाहते हो, क्या प्लान बनाना चाहते हो, वो आपसे पूछा जाता है, उसके बारे में चर्चा की जाती है और उस प्लान को बनाया जाता है।
फिर इसके बाद जो हाई रिस्क सिचुएशंस हैं, मतलब जो पेशेंट जो है वो कई ऐसी सिचुएशंस में ही खुद को एक्सपोज कर लेता है जिसमें रिस्क बहुत ज़्यादा होता है, या तो अपनी जान का खतरा होता है या जहाँ ड्रग या अल्कोहल लेने का खतरा ज़्यादा होता है। मतलब जैसे दोस्तों के साथ या अपने किसी ऐसी कंपनी के साथ, मतलब ऐसे लोगों के साथ जिनके साथ वो अक्सर आदतन ड्रग्स लेता है या अल्कोहल पीता है, तो ऐसी कुछ हाई रिस्क सिचुएशंस जहाँ पर उसे शराब मिल रही हो या जहाँ वो अक्सर लेता हो, ऐसी सिचुएशंस में उसको किस तरह से कोप करना है, कोपिंग स्ट्रेटजीज क्या हो, उनका सामना कैसे करना है, उसकी स्ट्रेटजी सीखी और बताई जाती हैं और इसको पेशेंट से डिस्कस किया जाता है और उसको मोटिवेट किया जाता है कि वो कैसे इन्हें अपना सकता है, अमल में ला सकता है। तो ये तो हुआ पहले सेशन में असेसमेंट को डिस्कस करना, motivation बिल्डअप करना, प्लान बनाना आगे के लिए और कोपिंग बनाना हाई रिस्क सिचुएशंस के लिए, ये सब हमने शुरू में कर लिया। अब इसके बाद क्या होता है, पेशेंट के साथ जो चेंज है जो वो ला रहा है खुद में, उसको थेरेपिस्ट बस मॉनिटर करता है। उसकी जो स्ट्रेटजीज हैं वहां वो कैसे पास हो रहा है, कैसे फेल हो रहा है, मतलब कितना वो सक्सेसफुली कर पा रहा है, कितना नहीं कर पा रहा है, उसको रिव्यू किया जाता है, उस पर चर्चा की जाती है। तो पहले तो डिसाइड कर लिया कि क्या करना है, कैसे करना है, फिर जो भी जानकारी पेशेंट से ली उसके आधार पर हम समझ गए, मतलब थेरेपिस्ट समझ गया कि अच्छा ये व्यक्ति ऐसा ऐसा है, इसको लाइफ में इन हालातों का, इन परिस्थितियों का सामना करना होता है, इन इन हालातों और परिस्थितियों में वह अक्सर खुद को मोटिवेट करता है जहां उसको अपने को अल्कोहल या ड्रग का एक्सपोजर होता है, और इस इस तरीके से वो अक्सर अपने लिए मोटिवेट खुद को कर भी पाया है, करता भी रहा है, और साथ ही आगे बढ़ने के लिए वो ये ये अपने प्लान और स्ट्रेटजीज रखता है। ये सारी जानकारी हमें मिल गई। इसके बाद वो अप्लाई करेगा अपना रेगुलर डेली लाइफ में, उसमें जो चेंज जो हम लाना चाह रहे हैं उसको इम्प्लीमेंट करेगा, और इस पूरे दौरान जो उसका जो कमिटमेंट है अपने चेंज के प्रति उसको बढ़ाया जाएगा, उसको एंकरेज किया जाएगा, उसको बने रहने में उसको मोटिवेट किया जाएगा, ताकि वो एब्स्टिनेंस जो लत या अल्कोहल या जो ड्रग है उससे जो दूरी अपना रखी है उसने, उसको कैसे बनाए रखे, वो इसके लिए मोटिवेट किया जाएगा। कभी-कभी कुछ-कुछ सेशंस में पेशेंट को कहा जाता है कि वो अपने साथ किसी और सहयोगी व्यक्ति, फैमिली के किसी पर्सन को भी लाएं जिसकी मदद से एंकरेजमेंट भी दिया जा सके और जिनको मोटिवेट किया जा सके, काउंसिल किया जा सके, ताकि वो भी सहयोग दें पेशेंट के ट्रीटमेंट में। जिस भी तरीके से सहयोग मिल सके वो सहयोग लिया जाता है, जो भी फैमिली के या जो आसपास फ्रेंड या कुछ है उनकी हेल्प से, उनकी मदद से। तो ये रहा पूरा motivational enhancement therapy की अप्रोच। Motivational enhancement therapy मतलब MET का पूरा टेक्निक और पूरा उसका प्रोसेस। मतलब ये मैंने बहुत ब्रीफ में बताया, जिसमें आपको बस मोटे-मोटे तौर पे बताया कि करा क्या जाता है, मतलब कैसे जानकारी ली जाती है, उस जानकारी के बेसिस पे प्लान बनाया जाता है ट्रीटमेंट का, और फिर उसको पूरा करने के लिए पेशेंट को अलग-अलग स्टेप्स पर मोटिवेट किया जाता है, उसको रिव्यू करा जाता है, बार-बार मॉनिटर किया जाता है उसके चेंज को।
और पूरा जो फोकस होता है MET का वो बस motivation बढ़ाने में होता है। एम्बिवेलेंस को कम किया जाए, पेशेंट बार बार दूर होने की कोशिश करता है, हटने की कोशिश करता है ट्रीटमेंट से, वहां उसको मोटिवेट किया जाए। अब यहां पर ऐसा करने के लिए पेशेंट के साथ बहुत नॉन डायरेक्शनल वे में काम किया जाता है, मतलब बहुत ज्यादा उसको इंस्ट्रक्शंस नहीं दी जाती, बहुत डोमिनेटिंग या अथॉरिटेटिव वे में काम नहीं किया जाता, एक कोलैबोरेटिव वे में काम किया जाता है, कोऑपरेटिव तरीके से काम किया जाता है। ये नहीं कि अगर पेशेंट अगर ट्रीटमेंट पर फोकस ना रख पाए तो उसको क्रिटिसाइज किया जाए कि भाई तुम ये क्यों नहीं करते, कैसे ठीक होवोगे, अगर ऐसे ही चलता रहा तो कैसे सुधार होगा। इस तरीके की भाषा का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया जाता motivational enhancement therapy में, क्योंकि थेरेपिस्ट जानता है कि पेशेंट जो है उसको अपने को मैनेज करने में, अपने को ट्रीटमेंट में मेंटेन करने में बहुत डिफिकल्टी हो रही है। घर के और आसपास के लोग भी क्रिटिसाइज करते रहते हैं, यहाँ तक कि पेशेंट खुद को भी क्रिटिसाइज करता है कि मैं अपने को मोटिवेट क्यों नहीं रख पाता। तो क्रिटिसिज्म से काम नहीं बनेगा, क्रिटिसिज्म से अगर काम बनना होता तो बन चुका होता। तो पेशेंट को सिर्फ motivation करना है, उसको पॉजिटिव बनाना है, उसको प्रोत्साहित करना है, उसको एंकरेज करना है अपने ट्रीटमेंट के लिए। ट्रीटमेंट तो वो लेना चाहता है खुद। तो इस तरीके की जो एम्बिवेलेंस और इस तरीके का जो कॉन्फ्लिक्ट है और अंदर से जो डीमोटिवेटेड है पेशेंट, उसका कॉन्फिडेंस कम है, उसको बढ़ाने में ये MET हेल्प करती है। शोधों में इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखे गए हैं। अल्कोहल, ड्रग्स सबकी मैनेजमेंट में ये बहुत अच्छा काम करता है और इसको पूरी दुनिया भर में यूज किया जाता है। कुछ ड्रग्स के लिए, जैसे कुछ हेरोइन, कोकेन, निकोटीन जैसे कुछ ड्रग्स हैं जिसमें अक्सर कई बार रिजल्ट्स बहुत अच्छे नहीं आते, पर अल्कोहल के मामले में खासकर कि मैरिजुआना जो है उसके जो इनटेक करते हैं लोग, उस पर जो डिपेंडेंट होते हैं जो एडल्ट लोग, उनमें MET बहुत हेल्पफुल होता है। तो ड्रग्स में मैरिजुआना जैसे ड्रग्स के लिए और अल्कोहल के लिए बहुत इफेक्टिव है, जिसमें कॉग्निटिव behavior therapy को भी यूज किया जाए अगर, तो रिजल्ट्स बहुत अच्छे देखने में आते हैं। पर मल्टीपल ड्रग्स अगर यूज किए जाएं, कई सारे ड्रग्स या कई सारे अल्कोहल ड्रग्स अगर साथ लिया जाए, तो वहां पर MET का जो रिजल्ट है वो अक्सर थोड़ा कम देखने में आता है। वहां पर हमें मेडिसिन पर ज्यादा फोकस करना होता है, वहां मेडिसिन पर डिपेंडेंट बहुत होना पड़ता है इलाज के लिए। तो काउंसलिंग में, थेरेपी में अगर हम कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी कर रहे हैं, साथ ही साथ MET कर रहे हैं, ये तब ज्यादा सक्सेसफुल होगा जब अल्कोहल की एडिक्शन ज्यादा है, मैरिजुआना की एडिक्शन ज्यादा है या सिंगल ड्रग्स लिया जाता है तब। मल्टीपल ड्रग्स के मामले में थोड़ा सक्सेस रेट कम होता है इन काउंसलिंग और थेरेपीज का। वहां उन केसेस में रिहेबिलिटेशन, मेडिसिन, इन सब पर ज्यादा निर्भर रहना पड़ता है इलाज के लिए, जब मल्टीपल ड्रग्स लिए जाते हैं या जब लंबे समय से लिया जा रहा होता है। ओवरऑल MET बहुत इफेक्टिव है, ड्रग अब्यूजर्स, अल्कोहल अब्यूजर्स के ट्रीटमेंट में बहुत उपयोगी है, बहुत आम तौर पे यूज किया जाता है और इसके थ्रू लाभ लिया जा सकता है। तो अगर आपके थेरेपिस्ट आपको देते हैं तो बहुत अच्छा है, उनसे पूछें और, और ज्यादा मोटिवेट होएं, और ज्यादा खुद को मोटिवेट करें इस टेक्निक की मदद से। साथ ही साथ आप अपने थेरेपिस्ट से पूछें क्या वो आपको ये प्रोवाइड कर रहे हैं, अगर नहीं तो उन्हें कहें कि आप इसके थ्रू भी हेल्प लेना चाहते हैं, इसके थ्रू भी अपने को मोटिवेट करके रखना चाहते हैं और इसके थ्रू अपने को आगे एंकरेज करना चाहते हैं ताकि आप सक्सेसफुल ट्रीटमेंट कर पाएं। तो ट्रीटमेंट में बने रहने के लिए MET का उपयोग किया जाना जरूरी है, किया जा सकता है।
उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, वीडियो के नीचे कमेंट करें अगर आपका कोई पर्सपेक्टिव है, कोई एक्सपीरियंस है या कोई आपके सवाल हैं, उसको लिखें, बताएं मुझे, मैं उनके जवाब दूंगा, आपके फीडबैक पर रिस्पॉन्स दूंगा। साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर करें किसी ऐसे व्यक्ति के साथ जिसे इसकी ज़रूरत हो सकती है, और चैनल भी ज़रूर सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो। मेरे और वीडियोस भी देखें मेरे चैनल पर, मैं और भी वीडियोस बनाऊंगा जिन्हें आप रेगुलरली देख सकते हैं। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब किया होगा तो आपको रेगुलर उसकी जानकारी मिलती रहेगी। धन्यवाद।